Welcome back to our YouTube channel studyiq Judiciary. और आज मैं Pawan Varshney आपके लिए लेकर आया हूँ वो टॉपिक जिस पर आज पूरा देश चर्चा करेगा। ठीक है, तो यहाँ पर आपको थंबनेल में दिख रहा होगा कि आज मैं आपको बताऊंगा पूर्ण बहुमत और गठबंधन की सरकार में अंतर। कल जैसे ही रिजल्ट आया सबकी नज़र बीजेपी की सीट्स पे थी, जो इंडी अलायंस है उसकी सीट्स पे थी। अगर मैं आपसे कहूं कि किसी की भी सरकार नहीं बन पाएगी अगर हम इंडिविजुअल पार्टी की बात करें तो ये गलत नहीं होगा। ठीक है, सबने अपने अपने अलायंसेस बनाए हुए हैं। आपको नज़र आएगा कि जब आ, सीट नंबर हमने दो सौ तिरानवे देखा तो उसके आगे बीजेपी ना लिखा हुआ नहीं लिखा हुआ था, उस पर लिखा हुआ था एनडीए। ठीक है, जब हमने 233 देखा या 240 देखा तो उसके आगे लिखा हुआ था इंडी अलायंस। तो ये अलायंस क्या है, इंडिविजुअल पार्टी क्या है, पूर्ण बहुमत क्या होती है, गठबंधन की सरकार क्या होती है, इसे हम लोग आज समझेंगे। केवल आ, बस पाँच मिनट में आपकी लूँगा, ठीक है। और ये पूरा आ, बेसिक से पूरा स्टार्टिंग से आपको बताऊंगा कि पूर्ण बहुमत और गठबंधन में क्या अंतर होता है। ठीक है, तो आइए स्टार्ट करते हैं आ, कल के इलेक्शन को देखते हुए। ठीक है, तो कल का जब हमने इलेक्शन देखा तो वहां पर देखा कि बीजेपी की सीट 240 थी। ठीक है, वहीं अगर इंडियन नेशनल कांग्रेस की बात करी जाए तो निन्यानवे सीट थी। ऐसे ही अलग अलग पार्टी की अलग अलग सीट थी। ठीक है, तो अगर मैं आपको बताऊं कि सरकार कौन बनाता है, सरकार आ, कौन कौन सी पार्टी सरकार बनाएगी या कौन सी पार्टी सरकार बना सकती है, तो इसके लिए एक छोटा सा कॉन्सेप्ट मैं आपको समझाऊंगा। देखो, जब गवर्नमेंट बनाने की बात आती है तो उसमें सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है लोकसभा। ठीक है, जो हमारा पार्लियामेंट होता है, सांसद होता है, उसमें दो हाउसेस होते हैं, एक राज्यसभा एक लोकसभा। तो लोकसभा ये तय करती है कि गवर्नमेंट किसकी बनेगी, सरकार किसकी बनेगी। तो सबको पता है हमारी जो लोकसभा है वहां टोटल 550 सीटें हैं। ठीक है, यहां पे 550 सीटें हैं, जिसमें से 543 सीटों पे कल इलेक्शन हुआ, 543 सीट्स पे इलेक्शन हुआ। तो इन सीटों पे जो पार्टी मेजॉरिटी में आएगी, यानी कि 272, 272 सीट जिसके पास आएंगी, वो पार्टी अपनी सरकार बनाएगी। ठीक है, मतलब लोकसभा में जो मेजॉरिटी में होगा वो सरकार बनाएगा और उसी के हेड को हम प्रधानमंत्री as a prime minister appoint कर देते हैं। ये हमारा सिस्टम है, पार्लियामेंट्री सिस्टम है। तो सरकार बनाने के लिए कितना सीट चाहिए? 272 सीट चाहिए सरकार बनाने के लिए। तो हम देखेंगे, अगर हम किसी भी पार्टी को देखें, इसकी 240, आईएनसी की निन्यानवे, ठीक है, सपा की 37, ठीक है, ऐसे ही बीएसपी की कुछ सीटें आई। ऐसे कोई भी पार्टी, कोई भी पार्टी 272 का आंकड़ा नहीं छू पाई, ठीक है, कोई भी पार्टी 272 का आंकड़ा नहीं छू पाई, 272, 272 सीट्स किसी की भी नहीं आई। तो इसका मतलब यह है कि कोई भी इंडिविजुअल पार्टी गवर्नमेंट फॉर्म नहीं कर सकती। अगर बीजेपी चाहे कि अपनी सरकार बना ले, नहीं बना सकती। कांग्रेस चाहे कि अपनी सरकार बना ले, नहीं बना सकती। तो ऐसे में होता क्या है, ऐसे में ये लोग अपने साथ ही पकड़ते हैं। जैसे बीजेपी ने कहा कि सपा तुम मेरे साथ आ जाओ, बीजेपी ने कहा कि जेडीयू तुम मेरे साथ आ जाओ, बीजेपी ने कहा बीएसपी तुम मेरे साथ आ जाओ, ठीक है। अब सपोज करते हैं, मैं एबीसीडी से आपको एग्जांपल देता हूं। अब सपोज करिए हमारे पास चार पार्टी हैं, ए बी सी और डी, ये चार पार्टी हैं और हमें गवर्नमेंट बनाने के लिए सपोज करिए 100 सीट्स चाहिए। तो 100 सीट्स जब हम आ, हमें चाहिए, अब सपोज करिए इस ए की आई 30, बी की आई 40, इसकी आई 10 और इसकी आई 20, ठीक है। तो 100 सीट्स तो किसी की नहीं आई, ठीक है, या फिर आप मान के चलिए 100 सीट थी लोकसभा में और 51 हमें चाहिए थी सरकार बनाने के लिए, ठीक है, मेजोरिटी में होना पड़ेगा ना। 100 सीट थी लोकसभा में, सपोज करिए इक्यावन चाहिए हमें सरकार बनाने के लिए, तो कोई भी इंडिविजुअल पार्टी यहां पर इक्यावन पे नहीं है, तो सरकार नहीं बन सकती। अब मान के चलो कि बी और डी में दोस्ती हो गई, बी और डी एक साथ आ गए। अब बी और डी एक साथ अगर आ गए तो इनकी मिला के सीट कितनी हो गई, 60 सीट हो गई। कितनी सीट हो गई, 60 सीट हो गई। तो 60 सीट 100 में क्या माना जाएगी, मेजोरिटी मानी जाएगी। तो बी और डी मिलके क्या करेंगे, सरकार बना लेंगे, ठीक है। बट ये किसी इंडिविजुअल की सरकार नहीं होगी, ये बी और डी के अलायंस की सरकार होगी, ठीक है। ये किसकी गवर्नमेंट बनेगी, बी डी की मिला के गवर्नमेंट बनेगी। बी डी ए सपोज करिए इसका नाम रख दिया बी डी अलायंस, ठीक है। जैसे बीजेपी ने क्या किया, बीजेपी ने बहुत सारी पार्टीज को मिला के एक अलायंस बना लिया जिसका नाम है नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस। जैसे कांग्रेस ने, सपा ने, ठीक है, टीएमसी ने, बहुत सारी पार्टीज ने मिला के एक अलायंस बनाया, इंडी अलायंस, INDI अलायंस, ठीक है। तो ये क्या था, अलायंस की सीटों से गवर्नमेंट बनाना चाह रहे थे, क्लियर। तो ये होता है जब ये ए, जब एक पार्टी दूसरी पार्टी के साथ मिलकर सरकार बनाती है तो इसे बोलते हैं गठबंधन की सरकार, गठबंधन जिसे हम इंग्लिश में Coalition Government भी बोलते हैं, ठीक। अब पूर्ण बहुमत क्या होता है, अब सपोज करिए कि इसमें से एक ही पार्टी, इसमें से एक ही पार्टी के 55 सीट्स अगर किसी की आ जाती, अगर एक सिंगल पार्टी की सीट्स 55 आ जाती तो क्या होता, तो वो अकेली पार्टी क्या होती, सरकार बना लेती। फिर हम कहते हैं कि किसकी गवर्नमेंट है, बी की गवर्नमेंट है। जैसे बीजेपी की अगर केवल बीजेपी की सीट्स 272 को पार कर जाती तो बीजेपी अपनी सरकार बना लेती, उसे बोलते पूर्ण बहुमत की सरकार, कि एक इंडिविजुअल पार्टी में पूर्ण बहुमत है, ठीक है, कंप्लीट मेजोरिटी है। बट किसी की भी कंप्लीट मेजोरिटी नहीं आ पाई तो हम क्या करेंगे, अब सरकार कौन बनाएगा, अलायंस सरकार बनाएगा, ठीक है, एक पार्टी दूसरी पार्टी के साथ मिलकर सरकार बनाएगी, जिसे हम बोलेंगे गठबंधन की सरकार। तो यही मेजर पॉइंट था गठबंधन की सरकार और पूर्ण बहुमत में। तो अब आप सबको पता है कि जैसा कि आपने रिजल्ट कल देखा, किसी भी पार्टी को दो सौ बहत्तर सीटें नहीं मिल पाई इंडिविजुअल पार्टी को, तो आपको कम से कम माइंड में ये क्लियर अब हो जाना चाहिए कि कोई भी पार्टी पूर्ण बहुमत की सरकार अपनी लोकसभा में नहीं बना पाएगी, क्योंकि किसी की भी मेजोरिटी में सीट्स नहीं आई हैं। अब उन्हें किसका सहारा लेना पड़ेगा, Coalition Government का सहारा लेना पड़ेगा, गठबंधन का सहारा लेना पड़ेगा, ठीक है। अब बीजेपी बाकी पार्टियों के साथ अलायंस करके सरकार बना सकती है या कांग्रेस पार्टी बाकी पार्टियों के साथ अलायंस करके सरकार बना सकती है, बट सरकार कैसी होगी, ये सरकार गठबंधन की आ, सरकार कहलाएगी। क्लियर? तो धन्यवाद। ऐसे ही लीगल अपडेट्स के लिए या यही छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट्स के लिए जो डेली यूजेस में आ, इस्तेमाल किए जाते हैं, जो डेली यूजेस में इस्तेमाल किए आ, आगे जाएंगे, ठीक है, इन्हें समझने के लिए छोटी-छोटी वीडियोस के द्वारा आ, तो आप उसके लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, ठीक है। आगे आने वाली आ, मेरी बहुत सारी सीरीज़ इस पे आगे आने वाली हैं studyiq judiciary पे, तो उसे भी आप आ, देख सकते हैं आगे। बाकी छोटे-छोटे लीगल अपडेट्स के लिए और बहुत सारे नॉलेज के लिए, बहुत सारी न्यूज़ के लिए आप डिस्क्रिप्शन में मेरा जो Telegram चैनल का लिंक है उस पर जाके मेरे Telegram चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका नाम है पवन सर, पवन सर की पाठशाला, ठीक है। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।